दोस्तों कोई भी उनिवर्सिटी जो कि डिस्टेंस एज्टेंस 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 Education Bureau के approval के कोई भी degree जो है valid नहीं होगी, कोई भी course जो है valid नहीं माना जाएगा, तो इस चीज़ को चेक करना बहुत ज्यादा सो आना है, UGC और Distance Education Bureau में यह चारी चीज़ें बहुत ज्यादा transparent रखी हुई हैं, तो उसके लिए चलते हैं Distance Education Bureau की website के उपर, तो तो देखो Distance Education Bureau की website पर जाने के लिए आपको simply लिखना है Distance Education Bureau Google के अंदर और website है dev.ugc.ace.in यहाँ पर जब आएंगे तो यहाँ पर इस टाइप का interface आपको मेलेगा, तो यहाँ पर देखो यहाँ पर न्यूँ इंटरफेस पर आपी website यह अपडेट हुई है, यहाँ पर देखेंगे आपको Student Corner मेरेका, Student Corner के अंदर आपको यहाँ पर Know Your University के अंदर Open and Distance Learning का ओप्शन है and Online Learning का ओप्शन है, आप simply यहाँ पर क्लिक करो Online Distance Learning के ओपर और उसके बाद आपके बाद से एक List निकल के आएगा, आप Left Hand Side में देखेंगे, यहाँ पर आपको States हैं और इस साइड इनुवरसिटीज हैं, तो जैसे मैं कोई भी State है यहाँ से चूज के लेता है, जैसे आपका असाम है, असाम मेरे चूज के तो साथ में इनुवरसिटी के साथ साथ आपको यहाँ पर यह भी मिल जाएगा कि इनुवरसिटी की Official Website कौन से है, रिजिस्ट्रार कौन सा है, इनुवरसिटी का एड्रस कौन सा है, कब इनुवरसिटी कब से है, सारी चिसे आपको यहाँ पर मिल जाएगी, साथ में, जो की बहुत ज़्याद ज़रूरी है, वो यह है Number of Programs, यहाँ पर year मिलेंगे, आपको यहाँ पर courses मिलेंगे, 21-22 के लिए यहाँ कोई भी शोर नहीं कर रहा है, मतलब यहाँ पर अभी तक एक और चीज है कि अगर आपका course जो है, वो पीरिड में, जैसे मान कि जो यहाँ पर January 2020 के अंदर यह approved था, January 2021 के लिए approved था, तो अगर इस period के अंदर आपने admission लिया हुआ, इस batch के तरह आपने admission लिया, तो आपके degree जो है, वो valid होगा, हाँ, आगे नहीं है, क्योंकि अप्रू डैली ले ले लेता हूँ, डैली में देखो साथ इनुवर्सटी, साथ में यह भी बता रहा है कि कितनी इनुवर्सटी जो है, इस state के अंदर approved है, तो डैली के अंदर देखो, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, तो जैसे आपका ये, इगनोव है, इगनोव है, जैसे आपको पर जाते हैं, जो भी कोर्स के अंदर आप जाना चाते हैं, जिस भी कोर्स के अंदर जाना जाते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, distance education bureau के अपसाइट पर जाएए, वहाँ पर पहले चेक किजिए, उसके बाद ही इनुवर्सटी में रोल कीजिए, बहुत सारी इनुवर्सटी, ह अगर किसी इनुवर्सटी के पास next session का approval नहीं है, तो थोड़ा सा परहेस कर लिए उस चीजिए उस इनुवर्सटी के अंदर जाने के लिए, क्योंकि हो सकता है कि approval ना मिले, ठीक है, तो जिस इनुवर्सटी के पास approval होगा, आप उसी इनुवर्सटी को जो है, चूज करें, साथ मैं academic planner रहता है कि आपका admission session कब से कब तक चलेगा, distribution SLM, मतलब study self learning material, counseling and practicals कब कब होंगे, assignments कब होंगे, evaluation कब होगा, examination कब होगे, सारी चीज आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है, दोनों sessions के रहेगा, जन्मरी वाले के लिए और जुलाई वाले के लिए, ठीक है, तो इस तरीके से आप जोएं distance education viewer की website के ओपर जाकर के distance and online learning courses का approval चेक कर सकते हैं, तो दोस्तों मेरा नाम है Amit Sharma, एन मैंजे trainer and career coach प्रक्रिस कर रहा हूँ, इस channel के ओपर हम बात करते हैं, career courses और colleges की, तो अगर वीडियो यह आपको informative लगा हो, तो share जुरू कीज़ीजी के वीडिय के अंदर लिख सकते हैं, वीडियो कैसे लगा है के अंदर बता सकते हैं, साथ में आपको हमारे social media handles and contact numbers मिल रहे होंगे, इनकी तुरू आप हमारे साथ बात कर सकते हैं, जाते जाते चैनल को subscribe क्योंकि इस टाइप के वीडियो से हम regular लेके आते रहते हैं, तो दुस्तों मैं म आप लोग में साथ में नेक्स्ट वीडियो कंदर, तिल देन, जाहिन!